हेलो प्राइज चागरती स्वेश्फूड में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे रोटी चिला काफे बार ऐसा होता है कि रोटी बज जाती है तो कोई खाते नहीं है ठंडी रोटी किसको पसंद नहीं आती है तो या करें तो यह बेस्ट ऑप्शन है और अच्छे लगती ह बच्छों को भी अच्छा लगता है तो आए देखिए रोटी चिला किविदी तो देखे रोटी चिला बनाने के लिए हमने क्या लिया है टमाटर लिया है कांदा हल्दी पावडर हीन तन्या पत्ते अध्रक की पेस्ट ली है अरी मिर्चिली है पेस्ट करके और लेमन रोटी है और नमक तेल और दो तैयार करने के लिए पानी तो चले स्टार्ट करते हैं एक बड़ा बावल लिया है हमने उसने डेशन का आटा डाल देंगे पिर इसमें टमाटर डालेंगे हरी मिर्च की पेस्ट बनाई है हमने वो डाल देंगे अद्रक डाल देंगे ब्रेट किया हुआ कांदा डालेंगे लेमन का ज्यूस डाल देंगे एक छोटी चमच जितना है कुटी टीकी हिसाथ से ज्यादा कर सकते हैं अल्दी पाउडर जालने के एक छमच इतना एक छोटी चमच जितना एक छोटी चमच जिंग और एक छमच नमक करेंगे सारे मसालों को मेक्स कर लेंगे कराबर से इसमें पानी डाल के डू तैयार करेंगे गाड़ा एकदम गाड़ा हम इसका डू तैयार करेंगे पतला नहीं होना चाहिए अब हमारा यह जो तैयार हो गया है अब हम चिला बनाने स्टार्ट करेंगे अल्रेडी गेज पर हमने पैन रख दिया है और रोटी को हम डालेंगे उसके उपर फिर उसमें वह हमने जो तैयार किया है वह डाल देंगे और फोली देरी से पकने देंगे और फोली देरी से पकने देंगे करेंगे अब हम इसकी साइड टेंज कर लेंगे और अच्छी तरह से उसे पकने देंगे देखें यह साइड में हो गया है थोड़ी देर दूसर से साइड कड़क कर लेंगे और निकाल लेंगे इसी तरह से हम देखो हो गया है इसी तरह से हम सारा चिल्ला बना लेंगे तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना बूले देखो दूसरा चिल्ला भी हमारा हो गया है होने लगा है तो अब हम दोनों चिल्लो को पिज़्दा कटर से कट करेंगे और उससे सोज के साथ साथ करेंगे आप इसे चत्नी के साथ पर भी डीट के साथ सोब कर सकते हैं साथ बनाईए और अपने अनुगों चाप्रोटेस रेट को पे सेर किकिए अजय आप करता है आप करता है झाल